हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी के मेरे यूटूब चैनल में जिसका नाम है यूपी वालो की स्टेडी दोस्तो आज मैं आप लोग के लिए वीडियो बना करके लाया हूँ इसमें आप लोगों को मैं जो छात्र बीए फ़स्टियर के स्टुडेंट हैं और समास सास्त्र को सब्जेक्ट लिए हुए हैं तो दोस्तों यह समास सास्त्र की वीडियो है कि बीए फ़स्टियर के समास सास का सेकंड पेपर हैगा दोस्तों बीए फ़स्टियर वालों के लिए समास सास्त्र का सेकंड पेपर मैं आप लोग लिए वीडियो के तौर पर बना करके लाया सब्सक्राइब तो अगर आप लोग बूग फिस्टीर एक स्टूडेंट है और समास सास्त्र को लिये हुए हैं तो माँने इसके पहले एक समास सास्त्र दोस्तों यह दूसरी वीडियो यानि से संबंदित किताबों से बनाई गई है और अगर आप बनेल ऊनिवर्स्टी से नहीं और किसी उनिवर्स्टी तो भी कोई बात नहीं दोस्तों यह यह वीडियो आफ सभी लोगों के लिए और आप के 11ळा में आपको देखने को मिलेंगे यह आप लोग के लिए भी बहुत इंपोर्टेंट है तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को और इसमें मैं कोश्चन पढ़ूंगा उसके बाद आप लोग को आंसर बताऊंगा बोला जूम कर दूंगा आप लोग को साथ दिखाई दे उसके बाद मैं कोश्चन पढ़ूंगा और उसके साथ आंसर पढ़ूंगा कुछ इंपोर्टेंट कोश्चन ऐसे जो अक्सर पूछे जाते हैं और आप लोग के बहुत काम आने वाले हैं चलिए दोस्तों पढ़ लेता हूं मैं आप भारत में नियोजित परिवर्तन में क्य जलिए मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं साधानल भासा में नियोजित परिवर्तन का अर्थ नियोजित ढंग से परिवर्तन होने से है इसका अर्थ यह नहीं है कि नियोजित परिवर्तन का संबंद केवल एक योजना बनाकर परिवर्तन लाने से है इस परिवर्तन की य स्थापित करें तो दोस्तों दूसरी हैडिंग दी हुई है आगे पढ़ लेते हैं भारती समाज में हो रहा है परिवर्तन एवं रूपांतर के प्रभाव तो जितने भी को जो भी हमने कोश्चन उपर पढ़े उन सभी के आंसर इसमें दिये हुए है तो आगे पढ़ लेते है हैं भारती समाज में हो रहे कुछ नियोजित परिवर्तन अग्र परकार के हैं चलिए पढ़ लेते हैं तो दोस्तों पहली हैडिंग है कि जन संक्या में ब्रद्धी प्रद्धी को रोकना तो भारत वर्स में जन संक्या की ब्रद्धी अत्यंत तीव्र गती से हो रही है जन स कार द्वारा इस दिसा में किया गया कार नियोजित परिवरतन को इस पश्च करता है अगली एडिंग है दोस्तों दूसरी यानि की ग्रामिल जीवन का पुनर गठन भारत एक क्रशी प्रधान देश है यहां की अधिकान से जनता ग्रामों में रहती है ग्रामों की अनेक समस्य जैसे क्रशी का पिशड़ापन और असिच्छा उसके बाद सिचाई की असुविधा यातायात के साधनों का अभाव समुचित स्वास्त और चिकिस्सा का अभाव इन समस्याओं का निराकरण किया अवस्यक है अता ग्रामिल जीवन को पुनर गठित करने के लिए नियोजित प्रिवर्तन अवस्यक है स्वतंत्र भारत में क्रशी के छेत्र में नियोजित प्रिवर्तन में सफलता मिली है क्रशी की दसा में सुधार हुआ है पंच वर्सी योजनाओं के अंतरगत साधानल के स्वास्त के लिए चिकिस्सा सुविधाओं का विस्तार किया गया है ग्राम पंचायतों ने ग्रामिल जीवन के पुनर गठन में महुत्य पूर्ण योगदान दिया है ग्राम पंचायतों ने चिकसा सच्छता दोस्तों मैं दूसरी एडिंगो फिर से सुरु पढ़ देता हूं तो एक बार और पितागी अच्छे समझे तो ग्रामिल जीवन का पुनर गठन इसी को हम लोग पढ़ रहते दोस्तों चलिए फिर से मां सुरु पढ़ देता हूं आगे एक बार और भारत एक क्रसी प्रधान देश है यहां की अधिकांज जनता ग्रामों में रहती है ग्रामों की अनेक समस्याइं हैं जैसे क्रशी का पिछला पन असिच्छा सिचाई की असुविधा यातायात के साधनों का भाव समुचित स्वास्त और चिकिस्था का अभाव इन समस्याओं को निराकुलन किया जाना अवस्या गए अता ग्रामिर जीवन को पुनर गठित करने के लिए नियोजित परिवर्तन अवस्या गए स्वतंद्र भारत में क्रशी के छेत्र में नियोजित परिवर्तन में असफलता मिली है क्रशी की धसा में सुधार हुआ है पंचवर्सी योजनाओं के अंतरगत जन स परिवर्तन किया है इस प्रकार ग्राम पंचायते नियोजित परिवर्तन का एक प्रमुक्त साधन है तो दोस्तों अगली एडिंग पढ़ लेते हैं तीसरी एडिंग समाज की कूरितियों को दूर करना भारती समाज में अनेक कूरितियां प्रचलित थी जैसे बाल विवाय सती समय समय पर इन कूरितियों को दूर किये जाने के प्रयास किये गए सरकार द्वारा इनको दूर करने के लिए कानून बनाए गए परन्तु भारती जनता के अंदिविश्वास के कारण इस छेत्र में पूर्ण रूप से सफलता प्राप्त नहीं हो सकी अगली एडिंग दोस् सकता है किसी भी समाज में यदि परिवर्तन की दिसा पर कोई नहीं लगाया जाता है तो समाज में आर्थिक परिवर्तन हो जाता होते हैं परन्तु यह अवस्यक नहीं है कि इस प्रकार के परिवर्तन से समाज के वर्गों का भला हो प्राया इस परिवर्तन से एक वर्ग वि पर तेक समाज में अंद्विस्वास देखे जा सकते हैं बिल्ली रास्ता काड़ जा तो उसे असुब मानना चीक होने पर प्रस्थान रोग देना सोंबा सनीवार को पूरब ना चलना पड़वा को घर से ना चलना आधी ऐसे अंद्विस्वास हैं जो समाज की प्रगती को रो अधोगी करण की समस्याएं भारत में अधोगी करण तेजी से हो रहा है इसी के साथ अधोगी करण की अनेक समस्याएं उत्पन हो गई हैं अधोगी करण ने घनी बस्तियों को जन्म दिया है घनी बस्तियों में अपरात पनपते रहते हैं नगरों में कारखाने स्थापित ह हो गए कारखानों में पूंजी पतियों और स्रिमकों में संगर्च होता रहता है कि भारत में नियोजित परिवर्तन के द्वारा अधोगी करण की समस्याओं का निप्टारा करने का प्रियत्न किया जा रहा है अगली हेडिंग है दोस्तों नंबर साथ इस्तिरियों की दसा में सुधार भारत में आज कल इस्तिरियों की दसा में विशेश सुधार आया है अब इस्तिरियों की सिच्छा का मौत तो समझा जाने लगा है पच्चमी सब्विता के प्रभाव ने भारती इस्तिरियों की इस्तिति को पूर्ण रूप से बदल दिया है भारत सरकार ने अनेक अधिनियम पास किये हैं जिससे भारती इस्त्रियों की दसा में सुधार हुआ है अब इस्त्रियों को भी संपत्ती में अधिकार मिलने लगा है अब बाल विवाय कम होते हैं और विद्वा विवाय को भी प्रोसान दिया जा रहा है पती पत्नी का पारसपरिक समा योजन ना हो पर उन्हें विवाई विच्छेत की अनुमती मिलने लगी है सरकार अंतर जाती विवाई को पुरुस्तान दे रही है दहेज प्रिता को समाप्त करने के लिए उपाय किये जा रहे हैं इस्त्रियों की सिच्छा का विजेश प्रबंद किया गया है अब इस्त्रियां घर की चार दिवारी तक ही सीमत नहीं रहती वे समाज के प्रतेक छेत्र में प्रवेस कर गई हैं अब इस्त्रियां दुकानों कारखानो प्रतिश्ठानों कार्रियानें और बैंकों में नौकरि करने लगी हैं इस फच्ट कि नियोजित परिवरतन के दोारा इस्तितियों की सुधार हुए है अगली अ क्छी जाने वाली जातियों की इस्तिति में विसेश्ष सुधार हुआ है उनकी आर्थिक दसा को सुधारने का सरकार ने पिटेक संभव प्रयत्न किया है भारत सरकार ने उनकी दसा सुधारने के लिए अनेक अधिनियम पास किये हैं अब उनको किसी भी धार्मिक स्थान होटल मंदिर आधी में प्रवेश से वंचित नहीं रखा जाता आ इस को अपरात घुसित किया गया है जो व्यक्ति चुगा चूट मानते हैं उनके खिलाब करी कारवाई की जाती है हरी जन बालकों को पढ़ने के लिए विसेश सुभधाएं दी जाती है नौकरी में उनको अरच्छन की सुभधा दी गई है कुछ रिक्त इस्थान के वल अनुस सुतार सुतंतरा प्राप्ति के पच्चात स्रमकों की भलाई के लिए अनेक उपाय किये गए हैं उनकी कार की दसाएं संदोज जनक बनाई गई हैं स्रमकों के कार अनेक के घंटे कम किये गए हैं उनको चिकिस्था और आवास संबंदी अनेक सुभधाएं दी गई हैं उनकी सुरच्छा का भी अब भीमा किया जाता है यदि कोई स्रमे कार करते समय अपंग हो जाता है तो उसे जीवन भर आर्थिक साहिता दी जाती है यदि कोई स्रमे कार करते समय किसी दुरुगटना का सिकार हो जाता है तो उसके आश्चिर्दों को जीवन निर्माय के लिए कुछ भारत सरकार ने स्रमकों की दसा सुधारने के लिए अनेक आधिनियम पास किये आसा की जाती है कि नियोजित परिवर्तन के द्वारा स्रमकों की दसा में विसेश सुधार लाया जा सकेगा दसमी हेडिंग है दोस्तों स्वास्त और फोसन में सुधार भारती लोगों का विसेश कर बालकों के स्वास्ति का इस्तर बहुत नीचा है बालक में बालकों की म्रत्यु दर्ग भी बहुत अधिक है पंच वर्सी योजनाओं में भारत वासियों के स्वास्त को सुधारने का विशेश प्रयत्ने किया गया अनेक संक्रामक रोगों पर विजय प्रात्त की गई है जाएमीगाओं डूसित व्यक्ति नहीं के बराबर हैं ना के बराबर हैं पंच वर्शी ये ओजनाओं के दुआरा भारत में प्रिसार के प्रियास किये जा रहे हैंज समीर चोhew तो अब को साप दिखाईएं और कुछ राज्यों में माध्मिक इस्तर तक सिच्छा निसुल कि दी जाती है चलिए अगली पेज़ में चलते हैं दोस्तो बारवी एडिंग है दोस्तो जाती गत बुराईयां दूर करना भारत में अनेक जातियां और उप जातियां है ये जातियां एक दूसरे से फेलाया है यातिवाद एक समाजिक अभिसाफ है स्वातन्तर भारत की सरकार समाजिक आधिनीमों को पारित करते करके जाती ववदस्ता गत कट्रता को गशाया आर्षिहाया Напानल ने जाती करन एक रिवह को के यहां भोजन करते हैं और वैवाहिक संबंद स्थापित करते हैं इस प्रकार जाती विवस्ता में परिवर्थन आ तेर्मी एडिंग है दोस्तों वैवाईक संबंदों में सुधार भारत सरकार ने अनेक अधिनियम पारित करके विवाय संता को और अच्छा बनाने का प्रियास किया है अब भारत वर्षे में बाल विवाय की संक्या कम हो गई है और दहच प्रताभीक समाप्त हो रही है अब ब दिवाय विच्छेत की भी अनुमती नियायले द्वारत दी जाती है चौद्मी हेडिंग है दोस्तों क्रैसी में विकास स्वतंत्रतर प्राप्ति के परचात क्रैसी की दसा सुधाने का विशेश प्रयास किया गया है अनेक पंचवर्सी ओजनाओं के द्वारा क्रैसी की नियोजित परिवर्तन में बाधायं, सीमाएं और समच्याएं चलिए पढ़ लेते हैं भारत वर्से में नियोजित परिवर्तन की विशेश अवसकता है भारत के स्वतंत्र होने के पच्छात इस दिसा में विसेश प्रयास भी किये गए हैं और किये जा रहे हैं पर अन्तु तो ब्रश्ट राजनीती भारत वर्से में दल गत राजनीती है राजनीतिक ब्रश्टा चार का बोल बाला है इसके फल चोरूप नियोजित परिवर्तन में अवरोध आता है विविन ने राजनेतिक दल समाज में लाए जाने वाले परिवर्तनों का विरोध करते हैं उनके वि जानता है यह बड़aimer उनकी आशिच्छा का लाब उठाते हैं वे धर्म के अधार पर उनके उन्न सामाजिक कानूनों का जिनके द्वारा सामाजिक परिवर्तन लाया जाना होता है विरोत करवाते हैं इसके फल सोरू परिवर्टन की गति अवरुद्ध हो जाती है तो दोस्तो अगली है अंदे विश्वास का बोल वाला दूसरी है अंदे विश्वास का बोल वाला भारत वर्जे में रूडियां और अनेक परंपराएं तचलित हैं व्यक्तियों का द्रश्टी कोण संकुचित हो गया है वे अंद विश्वासी हैं वे इन रूडियों और परंपराओं को तोलना नहीं चाहते ऐसा कोई भी परिवर्तन जो इनको प्रवावित करता है उन्हें मंजूर नहीं है अ जवीन कानूनों द्वारा विवाय संपत्ति आदी से संबंदित परिवर्तन किये गए हैं परंतु इन कानूनों को प्रामिण जनता की स्विक्रति प्राप्त नहीं हुई उन्होंने तो इनका विरोध ही किया है इस दिसामे नगरी चेत्रों में कुछ सफलता प्राप्त हु तीसरी हैडिंग भारत वर्सी की अधिकान जनता अभी भी असिच्छत है सरकार द्वारा नियोजित परिवर्तन लाने के प्रयास किये जाते हैं सरकार इस कारे को जनता के सहयोग से भली प्रकार से क्रियानवित कर सकती है परंतु भारत वर्सी की जनता अपनी असिच्छा क कारण इसका महुत्व नहीं समझ पाती है इसके महुत्व से अनिभिग्य होने के कारण उसका इस दिसा में कोई सयोग भी नहीं होता अता नियोजित परिवर्तन की इस दिसा में प्रगरती नहीं हो पाती अगली हेडिंग है दोस्तों जनसंक्या की व्रद्धी यानिक समाज में पंच वर्षी योजनाओं और सामुदाइक योजनाओं द्वारा परिवर्तन लाने का प्रियास किया गया है परंतु चन संक्या की तीब ब्रगती में ब्रद्धी के फल सुरू इनको सफलता नहीं मिल पाई है हीडिंग नंबर 5 है दोस्तों योजना में कतिपये दोस्त परिवर्तन परिवर्तन के संब्वन्दित योजना के लिए परियाप्त समय की अभूसकता होती है भारत में सभी श्यूजनाों को करने के लिए अल्पकर निर्धारत किया जाता है इतने इतनी व्यापग योजनायं करने करने इतने व्यापक योजनायं करने के मार्ग में बादा हैं सब्सक्रेसरय को सबस्emi सबही आफ़ाई चलिए और जो कोश्चन से उसको भी पढ़ लेता हूं एक कोश्चन आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर तो जो लगू उत्री प्रेशन है इसको लेकिन नहीं पढ़ना है मुझे क्योंकि मैं जो भी कोश्चन लेकिया है वो लॉंग में है तो यह लगू उत्री को नहीं प्रकट करने वाले बिंदूओं की विवेचना कीजिए तो उत्तर है दोस्तों भारती समाज में केंद्र भिमुक्ता के दर्सन निम लिकित छेत्रों में होते हैं पहली हैटिंग है दोस्तों भौतिक वस्तूओं में हिस्सेदारी एकी करण के मार्गे में एक बड़ी बाद भौतिक पदार्तों वस्तूओं की केंद्र भिमुक्ता से सम्मंदित निर्धनता और आर्थिक विसमता हैं भारत में अनेक राज्य यद्दपी प्राकर्तिक संसाधनों की दर्ष्टी से अत्यंद धनी हैं किन्तु वहां के निवासी आज भी उनमें हिस्सेदारी नहीं प् अर्थिक द्रष्टी से निर्धन और अभाव ग्रस्त लोगों को दिन भर कड़ी मेनत करने के बाद भी ना तो भरपिट भोजन प्राप्त होता है और ना ही प्रियाप्त रूप से वस्त्र और आवासी मिलते हैं तो दोस्तो देश में ग्रामिर जनता का सरवादिक भाग रहता है किन्तु ऐसो अराम के सभी साधन नगरों में उपस्तित हैं इस अवस्ता में मद्दूर किसान वर्ग का उन्जी गत वर्ग के साथ विरोध स्वाभाविक ही है भारत में कुछ राज्य आर्थिक दस्टी से अग्रणी तो कुछ अत्यंत भी पिषड़े हैं इतना ही नहीं एक ही राज्य के अलग-अलग भाग में सम्रद्यता संपन्यता और पिषणेपन की इस्तिती देखी जाती है पच्चमी उत्तर प्रदेश प्रतेक द्रश्टी से संपन्य जबकि पूर्वी उत्तर प्रदेश से बहुत पिषड़ा हुआ है पंजाब हर्याना दिल्ली महराष्ट गुजरात और दच्छ भारत यद्यभी कच्चे माल और खनीच पदारतों की दर्श्टी से अत्यंत समुन्त हैं देश के प्रतेक राज्य में प्रतिव्यक्ति आउसत आये में जमीन आस्मान का अंतर दि दमान हैं अता उनसे राश्ट्री एक्ता की बाते करना व्यर्थ है सतंत्यता की पच्चात से ही करोणों लोग बेरोजगारी का सिकार हैं जिने अनेक अभावों का सामना करना पड़ता है तो दूसरी और कुछ व्यक्ति ऐसे भी हैं जो दिन भर लाखों करोणों कमाते हैं उनकी तिजोरियों में अपार धन व्यर्थ ही पड़ा रहता है भारत में अमीर गरीब की यह खाई दिनों दिन बलती जा रही है देज में समाजवादियों देश्यों की प्राप्ति की कहुंशना पंच वर्सी योजनाओं और गरीबी हटाओं तता कांग्रेस का हाथ जया ही है सौरी दोस्तो आर्थिक संसादुनों और राष्ट्री आय में असमान इस्तेदारी ने समाज के एक बड़े भाग में असंतोस को जन्म दिया है जिसके दर्सन आतंकवाद प्रथकतावाद नकसलवाद जैसे हिंसक अंदोलन के रूप में देखे जा रहे हैं इस प जातION प्रवत्त्तियों को पर मिलigo hemma i अगली दोस्तो हैडिंग अस संस्कृतिक दूरी यह अंतर दूसरी हैडिंग है दोस्तो कालुचरल स्पेश भारत का राष्ट्री एक्ता से संबंदित एक अन्यकारक विभिन्यन चेत्रों में विदमान संस्क्रितिक दूरी यह अंतर भी रह रहा है भारत के विकास में कहा जाता है पांच कोस में बदले पानी का दास कोस में बानी पूर्वे से पच्चिम और उत्तर से डचन जाने पर हमें तोड़ी-थोड़ी दूरी पर ही वेजबुसा खान-पान, रहें सहेंगी पद्दतियों रूप रंग आदी संस्कृति के बिभिन अंगों में बराबर अंतर दिखाई देता है पंजाब उत्तर प्रिदेश हिमाचल प्रिदेश बंगाल बिहार उलीसा तमिलनाडू करनाटक अंध्र केरल महराष्ट गुजरात आदी में इस्तरियों की वेजबूसा में बहुत अधिक अंतर दिखाई देता है यही बात पुर्सों की वेजबूसा के संबंद में कही जा सकती है कश्मीरियों और बंगालियों के रूप में रूप रंग में बहुत अंतर है दोनों की संस्कांस्कृतिक प्रमपराओं में प्रियाप्त अंतर दिखाई देता है कि उसे देख कर आश्चर होता है इस पश्ठ कि भारत में अलग-अलग छेत्रों में निवास करने वाले लोगों के दहन सैन खान पान अचार विचार वेज भूसा तीज तिवार पर आधी के आधी में अनेक प्रकार की दूरी या अंतर के दर्सन होते हैं है भारती समाज में न्रवणसी विसम सत्था भी दिखाई देती है समू भारती समाज का एक वाङ भाग है जो परिवार की पधती भासा मरुअन्जन और प्रتمजर्म और संस्क्रति की उत्पत्ति के आधार पर स्वयमे मकों दूसरे से अलग मानता है पिरत्यक न्रवंसी की अपनी एक संस्कृति भी होती है जिसके माद्यम से वाई अपने संस्कृतिक हितों की रच्छा और अभिव्यक्ति करता है एक निरवन्स के लोगों से अपनी सेश्टता को सिद्ध करने के लिए अपनी भासा रीती रिवाज बेजभूसा रहन सैन और उपासना पद्दति की अधिक व्याक्या करने लगते हैं यह संस्कृतिक दूरी का एक ही उधारन है भारत में आर्री संस्कृति और द्रविण संस्कृति के बीच प्रारम में से दूरी बनी हुई है जिसके दर्चन अनेक छेत्रों में हो सकते हैं दोनों संस्कृतियों में परिवार, विवाय, जाती और धर्म को लेकर प्रियाप्त अंतर पाई जाते हैं दच्छन में उत्तर भारतियों और हिंदी भासा को लेकर अनेक संघर्ज और अंदोलन तक किये गए हैं भारती समाज में हिंदूओं और मुसल्मानों को बीच सबसे अधिक संस्कृतिक दूरी पाई जाती है हिंदू बहु देव बादी हैं और तो मुसल्मान एक केशवर वादी हिंदू मूर्ती पूजक है तो मुसलिम मूर्ती पूजा के विरोधी दोनों के मद्द आज भी अनेक दूरियां पाई जाती है भारत में अन्य संस्कृतियों की अपेच्छा हिंदू-मुस्लिम संस्कृति में सरवादिक दूरी देखी जाती है हिंदू मुस्लिम संस्कृति का यह पारंपरिक विरोध प्राया ही धारमिक संस्कृतिक तनाव और संगर्सों को जन्म देता रहता है। भारत के संविधान में अल्प संक्यों को कुछ विसेश संविधाय दी गई हैं। बहु संक्यक वर्ग को यह भी अच्छा नहीं लगता क्योंकि उनका विचार है कि सभी लोगों के लिए एक संवान विधान होना चाहिए। राष्ट्री और समाजिक एकिकरन के मार्ग में दोनों के बीच तनाव बड़ी बादा बन गई है। को विभिन्निताओं का देश कहा जाता है। प्रजाती जाती जन जाती धर्म भासा जलवायू खान पान पहनावा रहन सहन आदी की द्रश्टी से यहां अनेक अंतर द्रश्टी गोचर होते हैं। भारती समाज में सांस्क्रतिक भिन्निता के अनेक आयों के दर्सन होते हैं। भारती समाज में प्रथाओं, वेजभूसा, रहन सहन, खान पान, कला, आदी की द्रश्टी से प्रयाप्त भिन्निताएं पाई जाती हैं। देश के प्रतेक छेत्र के निवासियों की अपनी अपनी विशिष्ट प्रथाओं हैं। इतना ही नहीं, एक ही छेत्र के विभिन्न धार्मिक समुओं की प्रथाओं में भी अत्यदिक अंतर दिखाई देता है। उत्तर और दच्छन के निवासियों की गरामिडों और नगर वासियों की हिंदू और मुसलिमानों की परमपरा वादियों तथा आधुनिक कहे जाने वालों की बेज भूसा में भी परियाप्त अंतर दिखाई देता है। भारत के मंदरों मजजदों गिरजा घरों बहुत देश्तूपों में कला की विन्यता पाई जाती है। यही बात निरत्र और संगीत के विशाय में हैं। विभिन्य प्रांतों के त्योहारों या पूपर्वों या उस्सवों में भी अंतर देखा जाता है। यहां तक की जनता अध्यिक विभिन्यता पाए पाए जाती है डूस्तों आगए हैं भारती समाज में में विद्वान दूरी और अंतर पायाने के लिए यह जाते हैं यह था एक पहला है भउभुलिक परिस्थितियां दूसरा और सांस्क्राटिक बहुल कि दुसरी है छेट्रीम्俺 है या चेत्रवाथ इवं प्रांतीता या प्रांतवाथ और चौता है असिख्छा और अज्यानता है भासाई भासाई विवित्ता और च्सप्रदाइकता और धार्मुक कट्टर्था नौ। जाती वाद दस्वाद ग्यार्मा भावात्मक एवं राष्ट्री एकी करनल का भाव बार्मा यातायात और संचार साधनों की कमी तेर्मा कोटिल राजनीती का प्रभाव चौद्मा अनी योजित सामाजिक परिवर्तन 15 है जन संख्यात्मक भिन्यता 16 भावसाई विवितता 17 सांस्कृतिक सापेच वाद 18 सांस्क्रतिक बहुलता वाद 19 प्रती संस्कृति 20 संस्कृति सन रूपन 21 स्वासाति अधुवा स्वास संस्कृति केंदरिता आधी तो दोस्तो अगली हेडिंग है कि भासा और छेत्री विसेश्टिता तो दोस्तो भारत के एक बहु भासी देश है जहां लगबख 189 भासा हैं और 544 बोलियां प्रचलन में है पिर तेक भगोलिक छेत्र या उप्छेत्र की अपनी एक भासा या बोली है कुछ विद्यानों के अनुसार भारत में लगबख 1650 भासाएं तथा बोलियां प्रचलित हैं भारत की सभी भासाओं को जंडो इंडो आर्यन दरविड तथा आस्ट्रिक भासा नामक तीन परिवारों में बाटा गया है भासा संबंदी विविन्यताओं के कारण भारत में राष्ट्री एक उकलन की समस्या का समधान नहीं हो पाता है भासी ये विन्यता प्रतक्तावात के लिए भी जिम्मेदार है बहासा के प्रस्णे पर भारत में एक छेत्र और दूसरे छेत्र के निवासियों में अधिक तनाव पाया जाता है वरतमान भारत में बहासा समस्या अनेक पहलूओं को लेकर उत्पन हुई है यथा राश्ट्र भासा क्या हो अहिंदी भासी राज्यों में ही हिंदी भासा का प्रचलन है सिच्छा का माध्यम कौन सी भासा हो अंग्रेजी भासा के इस्थान पर हिंदी का प्रियोग भासाई आधार पर प्रांतों का निर्माण आदी इनका समधान करने के लिए सन 1953 तथा सन 1960 में दो बांसा आयोग नियुक्त किये गए सन 1953 में राज्य पुनरगठन आयोग की भी नियुक्ती की गई जिसके सुझावों के आधार पर राज्यों को पुनरगठित भी किया गया किन्तु हिंदी को राष्ट भांसा के रूप में पितिष्ठित करने के निलने का विरोध तच्छन भारत के राज्यों में ने जमकर किया जबकि देश के अधिकता लोग हिंदी भांसा का पुरियोग करते हैं भारत की प्रिमुक के बांसाओं के नाम सम्विधान की आठवी अनिसूची में दिये गए हैं असमिया, बंगला, गुजराती, हिंदी, कन्नल, कस्मीरी, मलयालम, मराथी, उडिया, संस्करत, सिंधी, तमिल, तेलगु एवं उर्दू, हिंदी भांसी लोगों की संख्या सरवादे का है इसके बाद क्रमसा, बंगला, और तेलगु, मराथी, तमिल, उर्दू, कुजराती, मलयालम, कन्नल, बिहारी, उडिया, राजिस्थानी, पंजाबी, असमिया, संथाली, भीली, कस्मीरी, गोंडा और सिंधी भांसा का प्रियोग आता है भारत में आभाई, आसाई विविद्था, और बहुलता की स्थिति यह है, कि प्रित्यक 20 मील के बाद भांसा में परिवर्तन आ जाता है भांसा के साथ सांस्कृतिक सेस्ताओं में भी अंतर दिखाई देता है, भांसा के साथ धर्म और संस्कृती भी जुड़े हुए हैं विविन्य धर्मों को मानने वाले लोग अपनी अलग अलग भांसा बोलते हैं पिरतेक भासाई समू मात्र अपनी भासा को सही सर्व स्रेश्ट मस्ता है हिंदू संस्क्रत और हिंदी भास को मुसलमान उर्दू अर्बी और भार्शी भासा को सिक्क गुरू मुखी भासा को बौध पौली वा प्राक्रत भासा को इसाई अंग्रेजी भासा को स्रेश्ट तर और भासा मानते हैं, प्रत्येक भासा को कि अपनी एक लिपी है, कुछ भासाइं अत्यंत सम्रद्ध हैं, तो कुछ अत्यंत पिछडी भी हैं, संस्क्रत भासा का प्रभाव अधिकान से भासाओं पर दिखाई देता है, जिसमें हिंदी बंगला असमिया पंजाबी प्रमुक है भारती भासाओं की इस बहुलता से अनेक समस्याएं भी उत्पन हो गई हैं, भासाई विविन्निता प्रतक्तावाद की जन्नी हैं, भासाई प्रतक्तावाद से लोग उद्धिवेक गातमक ड्रश्टी से काफी प्रभावित हैं भारती समाज में भासा के नाम पर एक छेत्र और दूसरे छेत्र के लोगों में काफी तनाव पाया जाता है, भारत के नाम पर उत्तरी छेत्र और दच्छनी भारत में संगर से भी दिखाई देता है, भासा ने विवाजक तत्यों के रूप में भारत की एकता को अप्रणली शर्चती पहुंचाई है भासा के नाम पर देश में पंजाबी सूभे तक की मांग की जा चुकी है इस संदर्म में हिंसक अंदोलन भी बहुत हुए हैं दच्छन की भासाएं और अत्तर की भासाएं यद्दपी मूल रूप से एक ही उद्दगम से निकलती हैं किन्तू सुनने में इतनी भिन है कि हिंदी छेतर में आने वाला व्यक्ति तमिल और कंणल को सुन कर मूँ बाएं खड़ा रहता है तो दोस्तों अगली एडिंग है छेत्रिता या छेत्रवाद की समस्या राश्ट्री एक्ता के मार्ग की एक बादा छेत्रिय या छेत्रवाद भारत एक अत्यंत विसाल एवं विस्तरत देश है जिसमें अनेक भिन्यताओं के कारण प्रितेक छेत्र में समान आधार पर समाज विवस्ता का निर्माण समानता संभव नहीं हो सका है भारत में उत्तर एवं तच्छन तथा पूर्व और पच्छम के मद्द हजारों में गंगा यमुना का उपजाव मैदान है तो पहारी पठारी और वन्यच प्रदेश में भी हैं भारत में छेत्री विविद्दाएं इतनी अधिक हैं कि कहीं कहीं पर अनेक समू आज भी आदिम अवस्ता में जीवन विवतीत कर रहे हैं कहीं लोग खेती बारी से जीवी का उपारजित कर रहे हैं तो कहीं पसू पालन से कहीं कहीं उध्योग धंदों से तो कहीं अत्यदिक परिश्रम से कोई छेत्र अत्यंत संपन्न है तो कोई अत्यंत विपन्न भी है भारत में छेत्रवात के पनपने के लिए भौगोलिक भिन्निता एतियासिक कारक भासाई भिन निता मनोवज्ञानिक कारक या आर्थिक कारक बैचारिक समर्थन पुनर गठन और राजनीतिक कारक आधी हैं दोस्तों अगली एडिंग है छेत्रिता के दोस्त छेत्रवाद राष्ट्री एकिकरण में बाधा पहुंजाता है इसी देश की समध्दी का मुख्य का अधार उनक भाग मेरा है यह हमारी मात्र भूमी है इन विचारों से ओठ प्रोत्व हो व्यक्ति राष्ट्र के प्रती अटूट सद्धा भाव रख सकते हैं छेत्री भाशा सका राष्ट्र भाशा से अधिक मौथ्ट देना भी छेत्रिता का ही परिचायक है छेत्री निश्ठाएं भावना का नाम है समानने संस्कृति के इस्थान पर यदि हम छेत्री संस्कृति को महत्य प्रिदान करते हैं हमारे खान पान रहें सें त्योहारों पर्वों में अंतर होता है तो हम छेत्री एकता का ही विकास करते हैं जो कि बहुदा राष्ट्री एकता का विकल्व बन जाती भारत में आर्थिक आधार पर विक्सित छेत्रवाद ने भी राष्ट्री एकिकलों को कमजोर किया है अपने ही छेत्र की ओधोगिक उन्नती उसका ही आर्थिक विकास और अपने छेत्र के लिए केंद्र सरकार से आधिकादिक सहायता प्राप्त करने की इच्छा वास्ताओं म नारों से राजनीतिक लाप उठाया जा रहा है छेत्री राजनीतिक कभी कभी इस सीमा तक बढ़ जाती है कि देश की खंडता को खत्रा पैदा हो जाता है छेत्रवादी मनोवरत्ती के कारण उच्छ पदों पर आसीन राजनीतिक केवल अपने इलाके के प्रती जागरुकत डिखाते है अरफाट वे अपने राश्टरी इदायत्य के प्रती सज्ञ नूद पर आज दि के बात छेतर स्वतंद्र राश्टरों में पितिष्ठित होने के लिग दिवेदा तो दिवास्वपन तो तो कुछ आधिकादिक स्वायत्ता की मांगे कर रहे हैं इससे भी राश्टरी एकता छतीग्रस्त हो रही है तो दोस्तों अगली हैं से छेत्रीता का निराकरां छेतरीता की रोक्ताम और निराकरन हेतु निमलिखित कदम उठाए जा सकते हैं तो दोस्ते हैं पहले हैं बाइडिंग दिया हुआ है पहले हैं राश्ट्री भावना का विकास चेत्रवात को दूर करने के लिए या अवस्यक्त की छेत्र के इस्थान पर राश्ट्र को लोगों के मन में पितिश्टित किया जाए या तभी संबह हुए जब राश्ट्री भावना का विकास हो दूसरी एडिंग है भावनात्मक एक्ता की स्थापना राश्ट्री एक्ता केवल भास्णों या वारताओं से उत्पन नहीं होती यह भावनात्मक तत्य है मांसिक तत्य है अता राश्ट्री एक्ता भावनात्मक भावात्मक एक्ता पर निर्भर करती है यदि देश का प्रित पूर्ण मात्र भूमी के सुक में ही उसके छेत्र का सुक नहीं थे तो वह देश के प्रति भारत से प्रतेक नदी पर्वत से भावात्मक लगाव का अनुभाव करेगा हेडिंग तीन है दोस्तो राजनैतिक दलो का पर नियंत्रण लोकतांत्र क्योस्था के नाम पर राष्ट के विखंडन की अनुमती नहीं दी जा सकती है कि शेद्र वात का उनमूरन करने के लिए आवस्य ख़की छेत्रिता पर आधारित राजनैतिक दलोपर प्रबंदित पयति बंदे लगा दिया जाए और ऐसे दलोपो को भी नियंतरित किया जाए कि जो राजनैतिक स्वालथ की पूर्ति के लिए छेत्री भावनात्नाओं को उत्तेजित करते हैं अगली हैडिंग है दोस्तो अतर छेती चैट अंतर छेत्री संपर्ग इसमें दोस्तों अंतर छेती दिंडिक साप नहीं लिखा हुआ है इसपष्ट लेकिन वह अंतर संचार और आवा गमन के साधुनों का विकास करके विभिन छेत्र के निवासियों को परस पर मिलने जुलने और एक दूसरे के रीती रिवाजों को जानने का प्रयत्न किया जाए पाचवी हेडिंग है दोस्तों सिच्छा का प्रिसार असिच्छा अनेक समस्याओं की जन्नी है देश की भावी पीड़ी को अधिकादिक आधुनिक सिच्छा दी जानी चाहिए असिच्छित लोगों का दर्ष्टी कोण कुछ विस्तरत हो जाता है और वे संकुचित माननताओ से किसी सीमा तक स्वतंत्र होते हैं अगली हेडिंग है दोस्तों अखिल भारती संगठन अखिल भारती इस तर पर समाजिक सांस्क्रतिक तथा सेवा कार्यों का संचालन करने वाले समाजिक संगठनों को वित्ती तथा अन्य प्रकार की सुभधाय प्यदान करके उनकी सहायत करने चाहिए स्काउटिंग राष्ट्री सेवा योजना यानि की एन एसस तथा रेट क्रास आधी संथाओं को तथा सांस्क्रतिक एकता पर जोर देने वाले और राष्ट का प्रिचार करने वाले संगठनों को विसुद्ध राज राज नैतिक दस्तिकोन से सहायता तथा पु पत्रों और पत्रिकाओं पर करना चाहिए जोग्यार ना च Hazard के बिरुद्र जन जागर्ण करते हों सरकार द्वारा समचार पत्रों तदा पत्रिकाओं का प्रिकासन किया जाये रेडियो तदा टेली विजन पर चैटर सब्सक्ष muchust कर दोष्ट में अब राष्ट्री खवाँ सब्सक्रिक रूप में हिंदी को राष्ट्र महासा के रूप में घोसित किया गया है हिंदी की हिंदी की यह पितिष्ठा किसी भेद भाव या पच्छ पात पर अधारित नहीं है बलकि अपने विस्तार और लोग प्रीता पर अधारित है अता सरकारी तथा गैर सरकारी इस्तर पर हिंदी के पती को कि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं एक ही वीडियो में सब कुछ बता दूं आप लोगों को तो यह मेरा जो वीडियो आपने अभी देखा यह मेरा एक पाहला पार्ट है इसका यानि कि फश्ट एयर के समास सास्त्र पेपर सेकेंड का फश्ट पार्ट है दो त के बाद मैं एक पार्ट और लेकर क्या हूंगा आप लोग लिए ताकि आप लोग को वीडियो ज्यादा बड़ी न रहे हो कि मेरा मानना ऐसा है कि वगर वीडियो छोटी होती है तो हमें पढ़ाई करने में मज़ा आता है और ज्यादा ऐसा लगता नहीं कि हम लोग बहुत वीडियो पसंद आई हो और आगे भी आप मेरी वीडियो को इसी तरह की वीडियो देखना चाहते हों तो मेरे इस यूटूब चैनल यूपी वालोगी स्टडी को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बहल आइकाउन का निसान दिखाई देगा जाने की घंटी का निसान उस पर भी क्लिक कीजिए को ताकि आपको मेरी आनेवारी सभी नई वीडियो लगातार देखने को मिल सकते हैं और आप मीरी वीडियो धिट बहुते जाएंगी थियार के धे ख्रीय उससkitि चाहते हैं और बीच पर आपको एक मेरे यूटूब चैन मेरे चैनल का नाम लिखा होगा यूपी वालोगी श्टडी अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो उस लोगों पर क्लिक करके डारेक्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और और बैल आइकन पर क्लिक करके आने वाली याने की घंटी की निसान पर क्लिक करके आने वाली सभी नई वीडियो को लगतार सबसे पहले देख सकते हैं तो दोस्तों अब चलते हैं तब तक के लिए नमस्कार मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए बाई बाई